तो वेलकम साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel digital Sahayata पर। तो साथियों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ladli behna yojana के विषय में। मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि ladli behna yojana जो है चलाया जा रहा है और जिसके तहत दोस्तों पहले और दूसरे फेज का यानी कि दोस्तों दूसरे चरण का जो पंजीकरण है जिसमें लाभार्थियों को जोड़ने का काम है दोस्तों वो भी कर लिया गया था और लाभार्थियों को जो पैसे हैं वो भी ट्रांसफ़र कर दिए गए। इसी के साथ दोस्तों जो काफ़ी दिनों से लाभार्थियों के बीच में दोस्तों इंतजार था तीसरे चरण में, जिसमें बताया गया था कि 21 वर्ष से अधिक उम्र वाले जितने भी महिलाएं मध्य प्रदेश में हैं वो सभी इस योजना के लिए आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों ऐसे सभी लाभार्थियों के लिए आज के डेट में बहुत बड़ी यहाँ पर खुशी की खबर निकल कर आ चुकी है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर तीसरे चरण को लेकर अपडेट आई है। कब से लाभार्थी जो है इससे सब जो है अपना आवेदन कर पाएंगे, ऑनलाइन वेबसाइट पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट इक्कीस वर्ष से अधिक उम्र के महिलाओं के लिए दोस्तों आवश्यकता माना गया है और इसी के साथ दोस्तों किस तरीके से आवेदन करना है, क्या डिटेल्स निकल कर आई है ऑफिशियली, इससे संबंधित सारी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा ताकि स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आप सभी को अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये जी न्यूज़ की तरफ से एक आर्टिकल लिखी गई है जिसमें क्या बताया गया मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ladli behna yojana मध्य प्रदेश की महिलाओं के लिए खुशखबरी, ऐसे कराए रजिस्ट्रेशन, खाते में आने लगेंगे इतने रुपए। उसके साथ ही जैसे हम लोग दोस्तों स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आते हैं तो हमें दोस्तों इससे संबंधित और भी ज़्यादा जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड की गई है, जिसमें आप देख सकते हैं ladli behna स्कीम महिलाओं को आर्थिक रूप से सक्षम बनाने के लिए मध्य प्रदेश की शिवराज सिंह चौहान सरकार ladli behna yojana के तहत हर महीने बहनों के खाते में एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करती है। अक्टूबर के महीने में ये जो राशि है दोस्तों उसे बारह सौ पचास रुपये करने जा रही है मध्य प्रदेश सरकार, यानी कि दस अक्टूबर को जो पैसे लाभार्थियों के खाते में ट्रांसफ़र होंगे उसमें लाभार्थियों के खाते में बारह सौ पचास रुपये दिए जाएंगे। और उसके साथ दोस्तों यह भी बताया गया है कि आने वाले समय में इसे तीन हज़ार रुपये जो है की जाएगी। ऐसे में जो भी महिलाएं अब तक इस योजना का लाभ पाने के लिए अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराए करा पाए हैं वे तुरंत पूरी प्रक्रिया जान ले और जो रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया है वो शुरू भी हो चुकी है। यहाँ पर मैं आप लोग को बताना चाहूँगा दस सितंबर को अकाउंट में आए थे एक हज़ार रुपये और उसी के साथ यहाँ पर डिटेल्स लिखा गया है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ दोस्तों। जैसे ही स्क्रॉल डाउन करते हुए हम लोग नीचे आएंगे तो इस बार इन महिलाओं को भी मिलेगा लाभ। तो देख सकते हैं इस बार इक्कीस वर्ष से बाईस साल की चार लाख सतहत्तर हज़ार और ट्रैक्टर स्वामी परिवार की एक लाख छब्बीस हज़ार पात्र महिलाओं के खाते में भी जो पैसे हैं वो ट्रांसफ़र किए जाएंगे। और उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर तीसरे चरण को लेकर भी डेटा बताई गई है, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। तीसरे चरण का रजिस्ट्रेशन सितंबर के महीने में शुरू होगा, यानी कि दोस्तों अभी जो है सितंबर खत्म होने वाला है और अभी जो ऑफिशियली जो जानकारी निकल कर आ रही है दोस्तों, वो यह बताया जा रहा है कि कभी भी जो ऑफिशियल पोर्टल है उसमें पंजीकरण जो है ओपन हो जाएगा और जैसे ही पंजीकरण ओपन होती है तो लाभार्थी जो है इसमें आसानी से अपना पंजीकरण कर पाएंगे। साथियों, पंजीकरण जैसे ही ओपन होती है तो लाभार्थियों को मुख्यमंत्री ladli behna yojana की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करके लाभार्थी अपना जो है लॉगिन यहाँ पर कर लेंगे। लॉगिन होने के बाद वहाँ पर लाभार्थियों का जो तीसरे चरण में पंजीकरण है वो उन्हें देखने को मिल जाएगा। लॉगिन होने के बाद जो फॉर्म है वो खुलकर आ जाएगा। ऑनलाइन आवेदन जैसे ही लाभार्थी करते हैं तो कुछ ही समय के बाद उसकी जो है वेरिफिकेशन होगी और पात्र और अपात्र लाभार्थियों की दोस्तों जो अंतिम सूची है वो भी जारी होगी। जैसे ही सूची जारी होती है तो दोस्तों जो पैसे हैं वो लाभार्थियों को मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों यह भी अपडेट आ रही है कि जो पैसे अगले किस्त में लाभार्थियों को मिलने वाले हैं बारह सौ पचास रुपये, उससे पहले ही लाभार्थियों का दोस्तों जो तीसरे चरण के लिए पंजीकरण होगा। तो दोस्तों कभी भी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन होगी और जो पंजीकरण है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो साथियों, इससे संबंधित और भी जानकारी पाने के लिए जैसे ही पोर्टल ओपन होती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि जैसे ही इससे संबंधित कोई भी जानकारी आएगी तो सबसे पहले जानकारी आपको आप हमारे चैनल पर ही मिलेगी। धन्यवाद।